दोस्तों, अगर आप भी भारतीय ओडीआई टीम को विश्व की सबसे बढ़िया टीम मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हाल ही में भारत ने न्यूजीलैंड को एक जीरो से टेस्ट सीरीज में करारी शिकस्त दी है, जिसके बाद भारतीय टीम को साउथ अफ्रीका के दौरे पर जाना है, जिसके लिए गांगुली ने साउथ अफ्रीका दौरे के लिए वनडे टीम में कुछ बड़े बदलाव किए हैं, जिनसे टीम और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी। तो आइए हम आपको बताते हैं टीम इंडिया में क्या बदलाव हुए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और नीचे कमेंट में बताएं कि वनडे के लिए कौन दो खिलाड़ी ओपनिंग कर सकते हैं। दोस्तों, भारतीय टीम ने न्यूजीलैंड को हराकर साउथ अफ्रीका के लिए टेस्ट सीरीज मैच में ऐलान तो कर दिया है, जिसमें भारत के कप्तान विराट कोहली रहेंगे और उप कप्तान अजिंक्य रहाणे की जगह रोहित शर्मा रहेंगे। लेकिन भारत ने अभी तक वनडे टीम की घोषणा नहीं की है। लेकिन सौरव गांगुली, जो कि बीसीसीआई के इस समय प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने पहले ही वनडे के लिए टीम अनाउंस कर दी थी, लेकिन टीम में कुछ बदलाव भी किए हैं। तो आइए जानते हैं क्या वो बदलाव है।
तो चलिए आपको बताते हैं गांगुली की प्लेइंग इलेवन के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि विराट कोहली की कप्तानी छोड़ने के बाद टी ट्वेंटी के साथ साथ रोहित शर्मा ही वनडे के नए कप्तान रहेंगे। साथ ही साथ के एल राहुल टी ट्वेंटी और वनडे दोनों के उप कप्तान रहेंगे। दोस्तों, अब आपको प्लेइंग इलेवन के बारे में बताते हैं। सबसे पहले ओपनिंग करेंगे भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा और उप कप्तान के एल राहुल, जो कि विश्व के सबसे बेहतरीन ओपनर है। ये दोनों खिलाड़ी आज तक ना जाने कितने ही मैच अपने अकेले के दम पर जीत दिलाई है, उनकी कोई गिनती नहीं है। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आएंगे विराट कोहली, जो कि हाल ही में कप्तानी छोड़ चुके हैं।
उन्होंने कप्तानी अपने ओवरलोड को देखते हुए छोड़ी है। उनका कहना है कि इससे मेरे प्रदर्शन पर बहुत ज्यादा फर्क पड़ा है। वैसे तो आप जानते ही होंगे दोस्तों कि विराट कोहली किस प्रकार के खिलाड़ी हैं। विराट कोहली का प्रदर्शन इस समय हालांकि खास नहीं रहा है। उन्होंने पिछले दो साल से एक भी शतक नहीं लगाया है, जिस कारण से उन्हें कप्तानी से हटाना भी पड़ गया। इसके बाद चौथे नंबर पर श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी करने आएंगे, क्योंकि श्रेयस अय्यर ने पिछले मैच में टेस्ट सीरीज में बेहतरीन बल्लेबाजी करके अपने डेब्यू मैच में शानदार शतक जड़कर टीम में अपनी जगह पक्की कर ली है। इसके बाद पांचवें नंबर पर बल्लेबाजी करने के लिए ऋतुराज गायकवाड़ को टीम में शामिल किया गया है। ऋतुराज गायकवाड़ ने पिछले दो सालों से बेहतरीन प्रदर्शन करते आए हैं। थोड़ा गायकवाड़ ने I P L में अब तक बाईस में से आठ सौ पचास रन से ऊपर बना दिए हैं। इन्होंने ये रन एक सौ बत्तीस के स्ट्राइक रेट से बनाए हैं। इस साल चेन्नई में रिटेन भी कर लिया गया है। इनके प्रदर्शन के कारण इन्हें टीम में जगह पक्की मिलेगी, क्योंकि हाल ही में इन्होंने लगातार दो मैचों में बेहतरीन शतक जड़े हैं। ऋतुराज गायकवाड़ ने विजय हजारे ट्रॉफी में तीन मैचों में एक सौ बारह, एक सौ उनतीस और एक सौ चौवन रन की शानदार पारियां खेली हैं, जिसके कारण उन्होंने अपने अकेले के दम पर टीम को जीत भी दिलाई है। इसके बाद छठे नंबर पर बल्लेबाजी करने आएंगे वेंकटेश अय्यर, जो कि I P L के और भारतीय टीम में डेब्यू करने वाले हार्दिक पांड्या की जगह लेने वाले नए स्टार बल्लेबाज और ऑलराउंडर हैं। उन्होंने छह मैचों में करीब चार सौ के आसपास रन बनाए हैं। उनमें इन्होंने तीन अर्धशतक भी लगाए हैं, पर इन्होंने तीन मैच जिताए हैं, जिसके कारण कोलकाता फाइनल में पहुंच पाई है। इनके प्रदर्शन के कारण इन्हें जल्द ही भारतीय टीम में सिलेक्ट किया गया है और कोलकाता ने इन्हें आठ करोड़ में रिटर्न भी किया है। इसके बाद सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आएंगे yuzvendra chahal, जिनके साथ आठवें नंबर पर राहुल चहर आएंगे। कुलदीप यादव और yuzvendra chahal की जोड़ी अच्छे अच्छे खिलाड़ियों की बैंड बजा सकते हैं। दोनों ही खिलाड़ियों ने अब तक बेहतरीन प्रदर्शन किया है। इससे पहले टीम में चहल और कुलदीप यादव की जगह अश्विन और वरुण चक्रवर्ती थे, जिन्हें गांगुली ने साउथ अफ्रीका दौरे के लिए चुना था, लेकिन अब उन्होंने अपनी टीम में दो बदलाव किए हैं। चहल और कुलदीप की युवा शक्ति टीम में उन्हें जीत दिलाएगी। इन दोनों की स्पिन जोड़ी से अच्छे अच्छे खिलाड़ी पवेलियन को लौट जाएंगे। नौवें नंबर पर शार्दुल ठाकुर और दसवें नंबर पर mohammed shami और ग्यारहवें नंबर पर जसप्रीत बुमराह बल्लेबाजी करने आएंगे। ये तीनों खिलाड़ी गेंदबाजी के लिए भारतीय पेस की तिगड़ी हैं, जिनसे अच्छी अच्छी टीम धराशाही हो जाएगी। शार्दुल ठाकुर एक ऑलराउंडर के रूप में टीम में भूमिका निभाएंगे और उन्होंने पिछले कई मुकाबलों में अपने अकेले के दम पर जिताए हैं। साथ ही साथ mohammed shami जो लगातार ही भारत के लिए बेहतरीन प्रदर्शन करते आ रहे हैं, उनकी जगह पक्की है। और अंत में बल्लेबाजी करने आएंगे जसप्रीत बुमराह, जो कि भारत के सबसे बेहतरीन गेंदबाज हैं, जिन्हें भारत कभी भी नहीं भूल सकता। जसप्रीत बुमराह हमेशा से ही भारत के लिए जरूरत पड़ने पर काम आए हैं। जसप्रीत बुमराह इतने बढ़िया खिलाड़ी हैं कि उन्हें हमेशा टीम रिटर्न करती है। इस बार भी मुंबई इंडियंस ने उन्हें बारह करोड़ में अपनी टीम में रिटर्न किया है। साथ ही साथ मोहम्मद सिराज को रिजर्व खिलाड़ी के रूप में टीम में जगह दी जाएगी, जिन्होंने टेस्ट सीरीज में बेहतरीन प्रदर्शन किया है। उनकी टीम में एंट्री होगी, जिन्होंने पिछले मैच में पांच विकेट हासिल किए थे। दोस्तों, नीचे दिए गए कमेंट में साउथ अफ्रीका दौरे पर वनडे टीम में आपके हिसाब से खेलने वाली प्लेइंग इलेवन के बारे में बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।